हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल संध्या kitchen में स्वागत है। आज मैं आपके लिए मेथी की बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ, मेथी मलाई मटर, जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है। अक्सर ठंड के मौसम में बनाए भी जाते हैं। इसको आप गरम गरम पूड़ी या पराठे के साथ सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए आज मैं आपको रेस्टोरेंट स्टाइल में मेथी मलाई मटर की रेसिपी बनाना बताऊँगी। यहाँ मेरी सारी सामग्री है। मैंने यहाँ मेथी ढाई सौ ग्राम मेथी लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ करके रख लिया है। और यहाँ मैंने एक कप मटर लिया है, फ्रेश मटर लिया है मैंने एकदम ताज़ा। और यहाँ तीन से चार हरी मिर्ची और एक प्याज मैंने लिया है। दो टमाटर यहाँ में मैंने मोटे स्लाइस आकार में कट करके रख लिया है। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी मैंने लिया है। यहाँ काजू मैंने पंद्रह से बीस काजू लिया है। साबुत गरम मसाले हैं। और यहाँ मैंने पाँच से छः लहसुन और थोड़े से अदरक लिया है। ये सभी मसाले हैं जिसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच जीरा पाउडर, दो चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले हम मेथी को एक कप पानी के साथ अच्छे से हम बॉयल कर लेंगे। हम पाँच मिनट बॉयल करेंगे मीडियम फ्लेम पे। बॉयल करने से पत्तियाँ जो है बहुत ही अच्छे से गल भी जाती हैं और इसका जो तीखापन होता है पत्तियों का वो निकल भी जाता है। इसमें थोड़ा सा नमक मिक्स करेंगे, जिससे पत्तियाँ आसानी से गल भी जाती हैं। ये देखिए पत्ती जो आसानी से उबल गई, इसको हम छान के रख लेते हैं। और जो मेथी का पानी है आप उसको आटे में मिक्स करके आप मेथी की पूड़ी बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम मसाले बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल के गरम कर लिया है। इसमें हम जीरा डालेंगे और साबुत गरम मसाला डालेंगे, जिसमें बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च और थोड़ी सी दालचीनी है। तीन से चार हरी मिर्ची और लहसुन, प्याज और टमाटर इसमें मिक्स कर देंगे और इसमें पंद्रह से बीस हम काजू भी मिक्स कर देंगे, जिससे ग्रेवी जो है बहुत ही थिक और एकदम क्रीमी स्मूथ बन के तैयार होती है। इसको मीडियम फ्लेम पर बराबर चलाते रहेंगे। ठंड के मौसम में बनाए जाने वाली बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और मेथी बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक मिक्स करके इसको बराबर चला के इसको हम भून लेंगे अच्छे से, जिससे लहसुन, प्याज, टमाटर अच्छे से थोड़ा सा गल भी जाएँगे और भून भी जाएँगे। इसको ढक के पका लेंगे हम। जब तक लहसुन, प्याज, टमाटर भूनते हैं तब तक यहाँ पे हम इसका मेथी का स्मूथ एकदम पेस्ट, बारीक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने मेथी का एकदम बारीक पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। जिस तरह से आप पालक पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं उसी तरह से ये मेथी का भी आप बारीक पेस्ट तैयार करके रख लीजिए। अब यहाँ लहसुन, प्याज, टमाटर अच्छे से भून गए हैं और गल भी गए हैं। अब मैं इसको ठंडा करके बारीक पेस्ट बना के इसका हम तैयार कर लेंगे। एकदम स्मूथ और बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट आपका ये मेथी मलाई मटर की सब्ज़ी बनके तैयार होती है।
इसको मिक्सर में हम अच्छे से एकदम बारीक पेस्ट बना के तैयार करेंगे। और ठंड के मौसम में अक्सर ये गर्मा गर्म इसको खाइए, बहुत ही टेस्टी हेल्दी सब्ज़ी आपकी ये बनके तैयार होती है। तो यहाँ मसाले का सभी पेस्ट बना के मैंने तैयार कर लिया है। अब मैं कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल के गर्म करूँगी, उसमें जीरा और तेज़पत्ता मिक्स करूँगी। एक चम्मच मैंने जीरा मिक्स किया है, दो तेज़पत्ता। और इसमें थोड़ा सा मटर डाल के अच्छे से नमक डाल के इसको भी हम मटर को भी भून लेंगे। हम मटर को बॉयल भी करके भी डाल सकते हैं इसमें। यहाँ मैंने मटर को अच्छे से भून लिया है। तीन से चार मिनट मैंने मटर को चला के अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसमें मसाले मिक्स करूँगी। एक चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर और इसमें काली मिर्च पाउडर एक चम्मच हम मिक्स करेंगे। बराबर चलाते हुए सभी मसाले हम मीडियम फ्लेम पे भून के तैयार कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसालों से। अब मैं इसमें तैयार किए हुए लहसुन, प्याज, टमाटर का जो मैंने पेस्ट तैयार किया था, इसमें मैं मिक्स कर दूँगी और मीडियम फ्लेम पे इसको भी हम सभी मसालों को एक साथ मिक्स करके भून लेंगे। इसमें एक कप पानी मिक्स करेंगे। यहाँ मैंने मसालों का पानी एक कप मिक्स किया है। सभी मसालों को हम मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। बहुत ही जल्दी मसाले भून के तैयार भी हो जाते हैं और ग्रेवी बहुत ही एकदम क्रीमी स्मूथ बैटर बन के तैयार होती है। अब मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मिक्स करूँगी और नमक हम स्वाद अनुसार मिक्स करेंगे और मसालों को हम पाँच मिनट ढक के पका लेंगे, जिससे मसाले जो अच्छे से एकदम पक जाएँगे। यहाँ देखिए मसाले अच्छे से एकदम पक गए हैं। बहुत ही बढ़िया एकदम ग्रेवी इसका बन के तैयार हुआ है। अब मैं इसमें एक कप एकदम फ्रेश मलाई मैंने इसमें मिक्स किया है। एकदम घर का ताज़ा मलाई मैंने इसमें मिक्स किया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी मिक्स करूँगी, जिससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब मैं तैयार किए हुए मेथी पेस्ट इसमें मिक्स कर दूँगी और इसको बराबर चलाते हुए पाँच मिनट तक हम पका लेंगे, जिससे मसाले और मेथी का पेस्ट जो एक साथ मिक्स हो जाएगा। इसमें एक कप पानी हम मेथी का पानी इसमें मिक्स करेंगे। इसमें ज़्यादा पानी नहीं मिक्स करना है और मीडियम फ्लेम पे ही इसको पकाना भी है। एकदम इसका ग्रेवी जो एकदम क्रीमी स्मूथ बैटर बन के तैयार होता है। इसको ढक के पाँच मिनट हम पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि सारी सब्जियाँ एकदम बॉयल्ड हैं और बहुत ही झटपट आसान तरीके से ये सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। इसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला ऊपर से हम मिक्स कर देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। इसमें आप बटर भी मिक्स कर दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसकी ग्रेवी एकदम थिक, एकदम गाढ़ी क्रीमी स्मूथ बैटर बन के तैयार होगा। अब चलिए इसको हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं।
ऊपर से थोड़े से मलाई से गार्निश कर देंगे। इसको आप मेथी की पूड़ी या पराठे के साथ सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है और ठंड के मौसम अक्सर ही बनाए भी जाते हैं। मेथी मलाई मटर की सब्ज़ी दम बन के तैयार है। आप भी अपने घर पे एक बार ज़रूर बनाइए और मेरे वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे और भी आगे रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।